हेलो दोस्तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बीकॉम प्रोग्राम और बीए प्रोग्राम सेकंड डियर के इंपॉर्टन कुशन की जो के डेली इनुवस्ट्री में सोल और नॉन कॉलेज के बच्चों के लिए है तो बच्चों मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सारे कुशनों को अच्छी तरीके से लर्ण करोगे और इसके अलाबा जो भी टॉपिक से वो भी लर्ण करोगे लेकिन यह इंपॉर्टन कुशन में आप बच्चों को इसलिए बता रहा हूं ताकि आप इन टॉपिक पर ज्या को नॉमिल गीडीपी है और उसकी लिमिटेशन जो है वह भी ठीक तरीके से याद करनी है इसके अलाबा आपने जो केंज का कंजम्शन फंक्शन है उसको अपने पढ़ा होगा जिसमें कंजम्शन और इंकम की वीच में रिलेशन बताया जाता है वह भी आपको करना है साथी और इसकी limitations, यह भी आपको याद करनी है, और national income determination होता है two sector economy में, three sector economy में, four sector economy में, यह आपको learn करने है, दोनों method से चाहिए saving investment method हो, चाहिए aggregate expenditure method हो, इसके अलावा net export function जो होता है, यानि कि आपको बताना है basically net export function से GDP का determination कैसे होता है, और कौन-कौन से ऐसे causes हैं जिसकी वज़े से जो net export function है, वो shift करता है, तो यह सारे के-सारे question के अलावा आपको एक और question learn करना है, जो कि बहुत important है, वो है aggregate demand का derivation, इसमें आपको price level और GDP के तुरू किस तरीके से aggregate demand को derivate किया जाता है, वो आपको समझाना है, साथी-साथ 80 shocked और SRS shocked का GDP पर क्या impact परता है, price level पर क्या impact परत तरीके से adjust होता है, यानि कि long run में क्या होता है, कि जो भी gap होते चाहे, वो inflationary gap हो, चाहे वो deflationary gap हो, वो automatically खतम हो जाते हैं, तो किस तरीके से खतम होते है long run में, adjustment का process क्या है, वो आपको explain करना है, इसके अलावा automatic stabilizer होता है, long run aggregate supply ये दो कुछ topic भी इसी chapter में बड़ा important है, अ इसके अलावा बच्चो एक और question है, जो बड़ा important है, वो Fischer quantity theory of money, यानि कि आपको Fischer की quantity theory of money पर आपने तीन वीडियो बनाई हुई है, तीनों वीडियो आपको दिख सकते हो, तो उसमें उसके criticism के तुरू आपको ये ठीक तरीके से explain करना है, इसके अलावा बच्चो एक होत derivation से वो भी आपको बतानी है, इसके अलावा derivation of ISLM तो आपको करना ही करना है, साथी साथ अगर आपका slow position कर पाऊ तो बहुत अच्छी बात है, और आपको AD के तुरू कैसे ISLM model के तुरू किस तरीके से AD derivate होता है, ये भी आप बच्चों के लिए बहुत important question है, वो भी याद कर लिजेगा, इसके अलावा एक capture है balance of payment and foreign exchange rate, तो balance of payment, balance of trade क्या होता है, balance of payment के component क्या होते है, इस सारा का सारा concept आपको याद करना है, इसी तरीके से foreign exchange rate किस तरीकी से determine होती है, और किस-किस वज़े से वो change होती है, वो भी आपको ठीक तरीके से learn करना है, इसके लावा बच्चों मैं कुछ short note मी है, जो आपको learn करने है, tax multiplier है, government expenditure multiplier है, paradox of thrift है, objective of monetary policy है, money multiplier है, balance budget multiplier है, function of money, तो बच्चों मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर आप ये सारे के सारे topic करोगे, तो आप सब बच्चों को इसका बहुत फैदा होने वाला है, तो बच्चों इस वीडियो के हमारे पार already recorded video है, एलावा 120 के करीब, तो किस तरीके से आप देख सकते हैं, किस तरीके से आपको ये सारी कि सारी वीडियो मिल जाएंगी, वो भी मैं आपको बतानाँ चाहिए, अगर आप इसके लिए आपको क्या करना, एक link दिया हुआ है मैंने description box में, आप उसको click करेंग तो जैसे आप उसे फर्स्ट वाइं क्लिक करेंगे तो आपको ले जाएगा प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर से मेरी एप को डाउनलोड कर लिजिए विश्णी उकॉनमिक्स स्कूल चाहे तो आप क्या कर सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे जाके पर पहुन जाओगे जहां पर कि आपको इस तरीके से content दिया हुआ है आप एक बार चाहिए तो देख लीजी टोटल 122 वीडियो है और जैसे कि आपका पूरा का पूरा तो इसके थुरू हमने सारे का सारा यहां पर को इसको नीचे अब कर नहीं सकते हैं लेकिन यह नोट्स फ्री विडियो देख सकते हैं तो आपको पेइमेंट करना पड़ागा नोट्स आप देख सकते हैं और जो बच्चे इसको को भाइ करेंगे उनको मैं PDF कपी भी पहुआ द डाउन्लोड कर सकते हैं तो इसके लिए बात क्या करना है आपको बाइन आउप जाना है और बाइन आउप पर अपनी सेलक्ट लोकेशन करनी है जैसे कि मैं डैली में हूँ तो डैली लिख रहे थे ठीक है और पेमेंट का प्रोसेस में आप पहुंच जाओगे तो इस वीडियो देखना नहीं चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है आप हमारे यूटूब चैनल पर भी वीडियो देख सकते हैं उसमें आपको प्ले लिस्ट है उसमें आपको ये कोर्स मिल जाएगा बिकॉम बीए प्रोग्रम सेकंड यर का और उसमें कुछ वीडियो अगर आपको देखते हैं तो कई वीडियो प्राइविट नहीं होगी सारी की सारी वीडियो और यूटुब पे देखते हो तो कुछ वीडियो फ्रब्र जाहिए और दो हो उपनो जाएंगी विद्रशा गया आपको आपको उपन मिलेंगी तो मैं उम्मिद करता हूं किस प